नमस्कार दोस्तों आर्वत इंडिया की एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत हैं और आज हम आपको बताएंगे कि जैविक खेति के प्रमुक घड़क के बारे में दोस्तों पहला है दोस्तों जैविक खाद के बारे में दोस्तों जैविक खाद कतात पर कर्वनिक बदार्थों से हैं जो कि सरने पर कर्वनिक बदार्थ पैदा करते हैं इसमें मुकता खेति के अवसेश पस्वों का मूत्र मल आदी होता है इसमें फसलों के लिए सभी अवस्यक पूसक्तत कम मात्रा में ही सही उपस्तित होते हैं इनमें मिट्टी कुग सभी पूसक्तत जो फसलें अपनी बढ़वार के लिए ली जाती हैं पुना प्राप्त हो जाते हैं आधने क्रसी में खेती का संगन पद्दिती अपनाई जा रही है दोस्तों जिनसे एक ही खेती में लगता कई फसलें लेने से मिट्टी में कार्वनिक पदार्थ की कमी हो जाती हैं जिससे मिट्टी की संरचना और प्रोलक सक्ति पर बुरा असर परता हैं दोस्तों इसलिए मिट्टी की कार्वनिक पदात को इस्तिर लगने के लिए जैविक खादों का उप्रयोग अति अबस्तक है साथ ही साथ जैविक खाद मिट्टी की जनरचना वायू ताप मान जलधारन छमता की जिवाणू संख्यत तथा उनकी अविक्रियाओं बेस मिनियम छमता और भूमी कटाओं को रोकने पर अच्छा प्रभाव डालती हैं दोस्तों हमारे देश में काफी समय से जैविक खादों का प्रयोग परंपरागत खेती में होता है आया है इनमें प्रमुक कंपोस्ट खाद है जो नगरों में कूड़े करकर दूसरी खेती अवसेश और गोवर से तयार की जाती है गोवर की खाद में अनकंपोस्ट की अप्रेक्चा नाइट्रोजन तदा फासपूरस अधिक मात्रा में पाई जाती है जैविक खादों में लगवक सभी अवसेश पूसक तक्त की मात्रा पाई जाती है दोस्तों और दूसरे है दोस्तों गोवर की खाद भारत में प्रतिक किसान खेती के सांसाथ पसपालन भी करते हैं यदि किसान अपने अपलब्द खेती अवसोसों और पसप के गोवर का प्रयोग खाद बनाने के लिए करें तो स्वयम है उच्छ गववत्ता की खाद तयार कर सकते हैं अच्छी खाद बनाने के लिए एक लीटर या एक मीटर चौणा एक मीटर गहरा या अवस्यक्तर नुसार पांस से दस मीटर लंबाई का गढ़्धा खोद कर इसमें पलब्द खेती अवसेश की एक परत परकूवर तथा मूत्र मल की एक पतली परत दर परत चलहा दे उसे अच्छी तरह नम करके गठी को उचे धंग से ढाक कर मिट्टी और गुवर से बंद कर दें इस प्रकार दो महिने में तेन पलटाई करने पर अच्छी गुरुवत्ता की खाद मना कर तयार हो जाएगी दोस्तों वर्मी कमपोष्ट केचुवा खाद के बारे में बताएंगे दोस्तों अब इसमें केचुवा द्वारा गुवर और अन अवसेश को कम समय में उत्तम गुरुवत्ता की जैविक खाद में बदल देते हैं इस तरह की जैविक खाद में से मिट्टी जल्धारा ज्छमता में प्रत्थी होती है यह भूमी की औरवग सकती को बलहाने में दीवक के प्रकोप को कम करने और पौधों को संत्रुन मात्रा में अवसेश पूसर तत्थ प्रतान करने के लिए उत्तम हैं दोस्तों और अब हम आपको बताएंगे दोस्तों हरी खाद के बारी में जैविक खेती हेतू वर्षाकाल में जल्दी बढ़ने वाली दल्हानी फासलें जैसे देचा, सनाई, लोबिया, गवार, आदी दोस्तों उगा कर कच्ची अवस्ता में लगवग पचास से साथ दिन बाद खेत में जुताई करके मिट्टी में मिला दें इस प्रकार खाद भूमी सुधारने, मिट्टी कटाओ को कम करने नाइट्रोजन, इस्तिरी करान मिट्टी, संचारन और जल्दारान छमता को बढ़ाने में सह रेक सिद्ध होगी, और अब हम आपको बताएंगे दोस्तों, कुवर गैस की सिलरी खाद के बारे में दोस्तों, जैविक खेती में कुवर गैस यंत्र से निकली हुई सिलरी को सीधे ही तरल कुवर की खाद की रूप में खेत में दी जा सकती है, यह सीक्री ही फचल को लाफ पहुचाती है, गुवर की खाद मिट्टी में मिलाने पर एक लंबी प्रक्रिया से गुजरने के बाद उसके पोसकत्त फल को उपलब्द हो पाते हैं, जबकि इस लरी स्वयम ही सरने में इसमें विद्धमान सभी पोसकत्त फसल और पौदों को सेगर ही प्राप्त हो जाते ह 31 इसलरी खाद का चूरा करके उसे सीधे कुड़े में डाला जा सकता है, दो गन मीटर गेस सहीत्र से प्रती वर्स 10 टन 22 इसलरी खाद प्राप्त होती है इसमें नाइट्रोजन 1.5 से 2% फास्पूरस 1.30 तथा पोटास 1.30 पाया जाता है पतली इसलरी में 2% नाइट्रोजन ओमेनिकल नाइट्रोजन के रूप में होता है इसलिए इसे सचाई जल के साथ नालियों में दिया जाती तो इसका तत्काल प्रवाव हजल पर इसपर्ट रूप से देखा जा सकता है सूखी इसलरी में से नाइट्रोजन का कुछ भाग हवा में उड़ा या उड़ जाता है प्रती हेक्टियर पांच डन इसलरी की मात्रा असीजट खेती में तखा 10 डन इसलरी सीजट खेती में डालना चाहिए जैब और वरक के पारे में अब हम आपको बताएंगे दोस्तों जैब और वरक सोक्न जीवों की जीवित कुछ काउं को किसी वाग केरियर में मिस्रित करके तयार किया जाती है दोस्तों इसमें राईयोवियम कल्चर सबसे अधिक उपयोग में आने वाला चैप उर्द्वर्ख है इसके जवारू दहनी या दलहनी फ़सलों की जड़ों में गाठे बनाकर उसमें रहते हुए वायुमेंडली नत्रजन को भूमी में इस्ते करना कर फसल को उपलब्द कराते हैं द अधिक दलहनी फ़सल का अलग-अलग कल्चर होता है यह जवारू पचास किलो मुकत से एक सो पैदिस किलो क्राम नत्रजन प्रति हैक्ट्यर मिट्टी में इस्तरी करना करते हैं दूस्तों रायोग विया की एक सो साच से साच सो पचास ग्राम मात्रा एक सो असी से सो किलो ग्राम बीच के लिए पर्याप्त होती है तो में दोस्तों आपको तीर जानकारी पसंद आई होगी यदि आप हमारी यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सकाइब क कीजिए और यदि आप हमारी यह वीडियो फेस्बूप पर देख रहे हैं तो पेच को लाइक कीजिए धन्यवाद